नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे धनतेरस के बारे में, जो कि साल 2023 में 10 नवंबर को हो रहा है। और इस दिन हम ऐसा कौन सा कार्य करें जिससे माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद हो।
कुबेर महाराज और धन्वंतरी भगवान का भी आशीर्वाद आपको प्राप्त हो। इसके लिए हम बनाएँगे धन की पोटली, जो कि धनतेरस पे भी बना सकते हैं, दीपावली पर भी बना सकते हैं। लेकिन इसको बनाने की सही विधि क्या है और क्यों बनाया जाता है? यदि यही धन पोटली पुरानी हो गई है, आपकी पहले ही अगले वर्ष आपने बना रखी है, तब उसका हमें क्या करना है और इसमें जो भी सामग्री हम डालते हैं उन सभी का धार्मिक महत्व क्या है, यह भी साथ साथ हम जानेंगे। आइए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे और आप सभी के उत्तम भविष्य की कामना करते हुए आज का ये वीडियो स्टार्ट करती हूँ। धनतेरस और दीपावली पर धन की यह पोटली बनाई जाती है। जिस घर में भी यह पोटली विराजमान होती है उस घर में माँ लक्ष्मी का वास होता है। इस पोटली से नकारात्मक जो शक्तियाँ होती है वो भी समाप्त होती हैं। व्यर्थ के पैसे यदि खर्च होते हैं तो वह रुक जाते हैं। निरोगी काया की प्राप्ति होती है। किस प्रकार से बनाना है वह देखते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम एक सुपारी लेंगे जो कि घर में सुख और सौभाग्य को लाने वाली होती है। गोमती चक्र तो मैंने पाँच सात जो भी आपकी इच्छा हो वह संख्या आप रख सकते हैं। घर में गोमती शंख होने से, गोमती चक्र होने से जो अकारण भय होता है उससे आपको मुक्ति मिलती है। ये मैं मार्केट गई थी तो मुझे एक बहुत ही बड़े साइज़ का गोमती चक्र मिला था, तो मैं इसे उठा लाई थी और यह काफ़ी मुझे महँगा भी पड़ा। करीबन सौ रुपये का मुझे यह एक अकेला पड़ा है। बाकी जो छोटी छोटी हैं पाँच रुपये दस रुपये में वह आसानी से मार्केट में मिल जाती हैं। काली हल्दी लेंगे। काली हल्दी जिस घर में होती है उस घर में धन की वृद्धि होती है। यदि आप चाहते हो कि घर में सभी खुशियों का वास हो, मांगलिक कार्य हमेशा बने रहें, आर्थिक कभी भी समस्या का सामना ना करना पड़े, तब ऐसे में काली हल्दी घर में जरूर रखनी चाहिए और धन की पोटली में विशेष कर रखनी चाहिए। यदि आप आकर्षक व्यक्तित्व व्यक्तित्व आप अपना चाहते हो तब काली हल्दी को केसर या फिर गंगा जल के साथ घिस करके आप अपने माथे पर तिलक करें, इससे भी आकर्षण व्यक्तित्व में आता है। और दुकान में वृद्धि करना चाहते हो तो इसी हल्दी के इस्तेमाल से आपको स्वास्तिक बनाना है दुकान के दरवाजे पर। अब हम लेंगे लाल गुंजा, जो कि मैंने ग्यारह की संख्या में लिया है। आप चाहें तो पाँच, सात, नौ इस प्रकार की संख्या में ले सकते हैं। जिस घर में लाल गुंजा होता है उस घर में माँ लक्ष्मी का वास माना जाता है, क्योंकि यह माँ लक्ष्मी को अत्यधिक प्रिय है। संतान से संबंधित यदि कोई भी समस्या है तो लाल गुंजा के इस्तेमाल से, लाल गुंजा की पूजा करने से संतान से जुड़ी हुई समस्या भी दूर होती है। ये चांदी का सिक्का लेंगे जिसमें भगवान श्री गणेश और माँ लक्ष्मी का जो है ना चित्र अंकित किया हुआ है। यदि आपके पास चांदी का सिक्का ना हो तब ऐसे में आप सिंपल जो सिक्के हम पूजा में इस्तेमाल करते हैं या फिर रोज़मर्रा की लाइफ में हम सिक्के इस्तेमाल करते हैं उनका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। पाँच रुपये दस रुपये का सिक्का आप इस्तेमाल कर सकते हैं।
कमल गट्टा जो मैंने पाँच की संख्या में लिया है, माँ लक्ष्मी को अत्यधिक प्रिय माना जाता है। माना जाता है कमल गट्टे के पाँचों अंग में माँ लक्ष्मी का वास होता है। यदि कमल गट्टे की माला के ऊपर माँ लक्ष्मी की प्रतिमा को स्थापित करके आप माँ लक्ष्मी की पूजा करते हैं तो इससे दरिद्रता का नाश होता है और धन की वृद्धि होती है। इसके साथ ही हम लेंगे पीली कौड़ियाँ। देखिए कौड़ियाँ तो कोई भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैंने पीली वाली कौड़ियाँ ली हैं। यह पीली वाली कौड़ियाँ जो है ना ज़्यादा फ़ायदा देती है, ज़्यादा लाभ होता है। तो इसमें एक मैंने नई ली है और बाकी जो है पिछले वर्ष की थी, तो हम इनका भी इस्तेमाल इसमें कर लेंगे। प्रत्येक वर्ष आप जो है ना, यदि आपके पास पहले से धन की पोटली है तो एक एक आप उसमें बढ़ा सकते हैं, वरना आप पुराने का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। किस प्रकार से करना है वह भी बाद में बताऊंगी। पहले हम देख लेते हैं किन किन सामग्रियों की ज़रूरत होती है। जिस घर में पीली कौड़ियाँ मौजूद होती हैं वहाँ धन का प्रवाह बहुत ही आसानी से होता है। साथ में एक लौंग के जोड़े लेंगे जिससे सभी प्रकार की नकारात्मक शक्तियाँ दूर होती हैं और लौंग की जो खुशबू होती है वह माँ लक्ष्मी को अत्यधिक प्रिय मानी जाती है। माँ लक्ष्मी इसके प्रभाव से प्रभावित हुए बिना नहीं रह पाती हैं। दो इलायची का मैंने लिया है, यानी कि एक जोड़ा इलायची, जो कि हरी वाली ये जो छोटी वाली इलायची होती है यह भी माँ लक्ष्मी को अत्यधिक प्रिय मानी जाती हैं, तो इसे भी हम रख लेंगे। इलायची के फ़ायदे ये भी हैं कि यह धन वृद्धि के लिए भी बहुत ही कारगर है। यह उपाय बहुत ही कारगर है, छोटे छोटे से उपाय हैं लेकिन इनके फ़ायदे बहुत हैं। अब इसके साथ ही हम लेंगे एक कपूर की टिकिया, जो कि कपूर की टिकिया रखने से यदि आप ये पोटली बनाते हैं तो आपकी पोटली में कीड़े भी नहीं लगते हैं। साथ ही पोटली में एक खुशबूनुमा एहसास बना रहता है, पोटली में सकारात्मक ऊर्जाओं का वास होता है। देखिए घर में सकारात्मक ऊर्जाएं रहेंगी तो जो भी नकारात्मक ऊर्जाएं हैं वो अपने आप ही बाहर चली जाएंगी। ऐसे में माँ लक्ष्मी तो वास करेंगे ही करेंगे। अब हम लेंगे पोटली। तो पोटली देखिए पीले रंग की और लाल रंग की मैंने दोनों ही ली हैं। मार्केट में बहुत ही आसानी से ये पाँच रुपये दस रुपये में मिल जाती हैं। तो आपको जो भी मर्जी हो, जितनी आपकी इच्छा हो स्वेच्छा हो, वैसे आप पोटली ले सकते हैं। और यदि पोटली नहीं लेना चाहते हैं तब रेशमी लाल वस्त्र ले लें और उसमें ये सारी सामग्रियाँ डाल करके गांठ आप लगा के रख सकते हैं। अब जानते हैं कि इन सारी सामग्रियों को करना क्या है, पोटली किस प्रकार से बनाई जाती है ताकि यह धन को बढ़ाने वाली हो, आपके यहाँ धन का आगमन लेकर आए। तो सभी सामग्रियों को हम पोटली में इस तरह से इकट्ठा कर लेंगे। देखिए काली हल्दी ना मिले तब आप पीली वाली गांठ वाली हल्दी भी ले लीजिएगा, जैसा कि मैंने एक दिखाने के लिए यहाँ पे रखा हुआ है। हमारे यहाँ आसानी से काली हल्दी मिल जाती है। आज के समय में ऑनलाइन भी आप काली हल्दी का परचेजिंग कर सकते हैं, लेकिन देख करके कीजिएगा क्योंकि इसमें बहुत सारे फरेब भी होते हैं। अमेज़ॉन वगैरह पे भी वैसे काली हल्दी नज़र आती है। धन पोटली बनाने के लिए सभी सामग्रियों पर हमें सबसे पहले गंगा जल के छींटे लगा लेने हैं ताकि इनका शुद्धि हो जाए। और यदि पिछले वर्ष की आपके पास पोटली पड़ी है तो सभी सामग्रियों को निकाल लें और उन पर गंगा जल के आप छींटे लगा दें। उसके बाद सभी सामग्रियों को आप पोटली में इकट्ठा करके रख लें।
अब यह कार्य आप चाहे तो धनतेरस पे कर सकते हैं या फिर दीपावली पे कर सकते हैं या फिर दोनों ही दिन एक ही पोटली का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इस पोटली को खुली हुई अवस्था में माँ लक्ष्मी के चरणों में आपको समर्पित करना है और उनसे प्रार्थना करनी है। यदि कोई विशेष आपकी मनोकामना है तो पोटली बनाते समय वह कामना भी आपको बोलते रहना है और माँ लक्ष्मी के मंत्रों का जाप करते रहना है। पोटली बनाने के बाद आपको उसको लॉक नहीं करना है, यानी कि उसको बांधना नहीं है, खुली हुई अवस्था में रखना है, यह बात विशेष करके आप ध्यान रखेंगे। उसमें धूप दीप दिखाएँ, उसके बाद माता लक्ष्मी से प्रार्थना करें। यदि आपकी पुरानी पोटली पहली वाली ही है तब ऐसे में पोटली आप बदल दें। सभी सामग्रियाँ यदि सही है, उचित अवस्था में है, यानी कि ठीक ठाक है, तो उसको आप पुनः इस्तेमाल इसी प्रकार से कर लें नई पोटली बना करके। और यदि कोई भी वस्तु उसमें से ख़राब हो जाती है तब उसे हटा दीजिएगा, उसका इस्तेमाल आप नहीं करेंगे। पुरानी धनदायक जितनी भी पोटलियाँ हम बनाते हैं, यह बहुत लोग जो है ना नवरात्रि में भी बनाते हैं, तो नवरात्रि में भी बहुत अधिक फलों को देने वाली होती हैं, लेकिन मैं इस खास कर दीपावली पर ही बनाती हूँ। दीपावली के पर्व पर ही मैं इसे बनाकर समर्पित करती हूँ। पूजा अर्चना करने के बाद रात भर इस पोटली को आपको वहीं रखे रहने देना है ताकि इन सामग्रियों में माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद आए। यह पोटली पूरी तरह से चार्ज हो जाती है। दूसरे दिन यानी कि प्रातःकाल दीपावली की सुबह हम क्या करेंगे, ये पोटली उठाएँगे और पोटली को माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद मानते हुए वहीं पर इस पोटली को हम बंद कर देंगे, यानी कि इसके जिप को हम लॉक कर देंगे। और जहाँ पर भी आप धन रखते हो, पैसे रखते हो, तिजोरी हो या फिर आप अपनी ज्वेलरी वगैरह जहाँ पे रखते हो, वहाँ पर इस पोटली को बहुत ही अच्छे से संभाल करके एक अच्छे से व्यवस्थित ढंग से हम इसे रख देंगे। समय समय पर इस पोटली को हम चार्ज करते रहेंगे ताकि इससे मिलने वाले जो फ़ायदे हैं वह आपको पूरी तरह से प्राप्त हो सके। चार्ज करने के लिए आप इसी प्रकार से पोटली को निकालें, पोटली की सामग्री को हल्का सा गंगा जल छिड़क करके शुद्धिकरण कर लें और माँ लक्ष्मी को इसी प्रकार से आपको समर्पित करना है। एक माला महामंत्र का आपको महालक्ष्मी के मंत्र का जाप करना है। धूप दीप अष्टगंध वगैरह चंदन तिलक वगैरह आप लगाएं, माँ लक्ष्मी से मैं प्रार्थना करें। पोटली वापस से इसी तरह लॉक करें और अपनी तिजोरी में आप इसे रख दें। इस तरह से पुरानी जो भी पोटली होती है वह चार्ज की जाती है ताकि माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद पूरी तरह से आपके ऊपर बना रहे। यदि इसमें से कुछ सामग्रियां भी खराब हो जाती हैं या फिर पूरी तरह से लगता है कि नष्ट हो गई हैं, तब उन चीज़ों को आप प्रवाहित कर सकते हैं, या फिर यदि आपके घर में छोटे-छोटे गमले हैं तो उन गमलों में भी उन चीज़ों को आप दबा सकते हैं जिससे मिट्टी के साथ वह मिल जाए। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की ये जानकारी आप सभी को पसंद आई होंगी और आप सभी के बहुत काम भी आने वाली है। जानकारी थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगती हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अगले वीडियो में हम एक नई जानकारी के साथ फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।